देश की राजधानी दिल्ली एक नई स्टेडी में दुनिया की सबसे प्रदूशित शेहर की रूप में उभरी है इस स्टेडी में ये भी पाया गया है कि अगर प्रदूशन का वर्तमान इस्तर विश्व स्वास्त संग्ठन की तरफ से निर्धारित सीमा से ज्यादा रहता है तो दिल्ली में रहने वाले लोग अपनी जिन्दगी के 11 साल 9 महीने की रहा पर हैं यानि आपकी उमर करीब 12 साल कम हो सकती है शिकागो यूनिवर्सिटी में एनरजी पॉलिसी इंसिट्यूट की तरफ से जारी AQLI यानि एर क्वालिटी लाइफ इंडेक्स से ये भी पता चला है कि भारत में रहने वाले 130 करोड लोग उन ख्षेत्रों में रहते हैं जहां सालाना ओसत पार्टिकुलेट प्रदूशन का इस्तर डबलू एचों की तरफ से नरधारित 5 माइक्रोग्राम प्रति घल मीटर की सीमा से ज्यादा है इसमें ये भी पाया गया है कि देश की 60% से ज़्यादा आबादी उन इलाकों में रहती है जो देश के अपने नेशनल एयर क्वाल्टी स्टेंडर माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मीटर से ज़्यादा है 1998-2021, India's annual average particulate pollution has increased by nearly 68% and currently it stands as the world's second most polluted country behind Bangladesh and this means as a health issue we're seeing it beat out issues like cardiovascular disease, high blood pressure, smoking, child and maternal malnutrition in India 2019 में भारत ने प्रदूशन के खिलाप युद्धिकी घोशना की और अपना राश्ट्री स्वच वायू कारिक्रम यानि NCAP लॉंच किया जो particulate production को कम करने का संके देता है हाला कि जमीन पर इसका असर अब तक नहीं देखा गया है NCAP का मक्सद 2017 की तुल्ला में particulate production को 2024 तक 20-30 प्रदूशन तक कम करना है साथ ही 102 शेहरों पर फोकस किया गया है जो भारत के राश्ट्री वार्शिक ओसत PM 2.5 स्टेंडर को पूरा नहीं कर रहे थे इन शेहरों को non-attainment city कहा गया है Pollution is a stubborn problem and cleaning it up requires sustained effort over a long period of time and I think the national clean air program that's been instituted by the government is extremely promising there are thousands of Indians who are working hard in all kinds of sectors in all kinds of ways some of who I know who are working to change this every single day and these people will eventually be successful 2022 में सरकार ने 2026 तक 131 non-attainment city के लिए पार्टिकुलेट मेंटर में 40 प्रतुषद की कमी के नई लक्ष की घोशना थी study में कहा गया है कि अगर संशोदित लक्ष पूरा हो जाता है तो इससे इन टार्गेटेट 131 शहरों में रहने बाले औसत नागरिक की जीवन प्रत्याशा में 2.1 वर्ष की वरद्धी होगी और देश में एक औसत भारतिये की जीवन प्रत्याशा 7.9 महीने बर जाएगी रिपोर्ट में कहा गया है कि इन 131 टार्गेटेट शहरों में से 38 भारत के उत्तरी मेदानी इलाकों से सम्मंदित है